अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनने वाला हैदराबादी स्पेशल भुना गोश्त की रेसिपी, जो बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से बनाना बताऊँगी फ्रेंड्स मैं आपको, और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा मज़े का बनता है। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी सी रेसिपी है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने गैस पर एक कुकर रख लिया है। तो इसमें डाल लेंगे हम यहाँ पर तीन से चार बड़े चम्मच तेल। तो यहाँ पर तेल डालने के बाद देखिए मैंने चार मीडियम साइज़ की प्याज ले ली थी, जिसको हमने इस तरीके से बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो ये सारी प्याज को हमने इसमें डाल लेना है। तो देखिए प्याज डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे। प्याज अच्छी सी गोल्डन ब्राउन हो जानी चाहिए, तब तक हमने इसको फ्राई कर लेना है। तो हाई फ्लेम पर इसको फ्राई करेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर प्याज बहुत अच्छे से फ्राई हो गई है, आप देख सकते हैं इसका कलर। तो जब इस तरह से प्याज फ्राई हो जाएगी ना, तब हम इसमें डाल लेंगे यहाँ पर एक बड़ा चम्मच Adrak Lassen का पेस्ट। तो देखिए यहाँ पर एक बड़ा चम्मच Adrak Lassen का पेस्ट डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और Adrak Lassen का कच्चापन जाने तक हमने इसको अच्छे से फ्राई करना है प्याज के साथ। तो देखिए यहाँ पर Adrak Lassen का कच्चापन चला गया है। अब हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेना है। फ्लेम लो करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, इसमें डाल लेंगे हम आधी चम्मच Haldi पाउडर और एक चम्मच ही इसमें डाल लेंगे हम Lal mirch पाउडर। तो मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। और यहाँ पर एक चम्मच ही डाल रही हूँ मैं कश्मीरी Lal mirch, जो कलर अच्छा आएगा इससे, लेकिन डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। और यहाँ पर डाल लेंगे हम नमक। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। और ये सारे मसालों को हमने अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेना है। तो फ्लेम बिल्कुल अभी भी लो है फ्रेंड्स यहाँ पर। अब देखिए मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल लेंगे गोश्त। तो सात सौ ग्राम यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैंने बीफ का गोश्त ले लिया था, जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है। और यहाँ पर गोश्त फ्रेंड्स मैंने हड्डी का लिया है और थोड़ा सा चिकना वाला लिया है। तो इससे हमारा जो भुना हुआ गोश्त है ना, बहुत ही ज़्यादा मज़े का और टेस्टी बनेगा। तो गोश्त डालने के बाद हम प्याज में सारे गोश्त को अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से। तो देखिए जब गोश्त हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ना, तब हम इसमें डाल लेंगे पानी। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक गिलास पानी। तो आपके यहाँ का गोश्त कितने पानी में गलता है आप अपने हिसाब से यहाँ पर डाल सकते हैं फ्रेंड्स, एक गिलास, डेढ़ गिलास या दो गिलास। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी डाल लिया है। एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर हम इसका ढक्कन को लगा लेंगे। ढक्कन लगाने के बाद अब हम इसको हाई फ्लेम पर आ, सात से आठ सीटी आने तक पका लेंगे, तब तक कि गोश्त अच्छा से ना गल जाए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर सात से आठ आठ सीटी आ चुके थे और यहाँ पर गोश्त बहुत अच्छे से गल गया है और इसको एक बार मिक्स कर लूँगी मैं। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैं इसको दूसरी कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। आप चाहे तो पूरा कुकर में ही बना सकते हैं, लेकिन आप लोगों को अच्छे से समझ आए तो इसके लिए मैं इसको कढ़ाई में निकाल रही हूँ। तो देखिए कढ़ाई में निकालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाई फ्लेम पर। दो मिनट के लिए मैंने इसको देखिए हाई फ्लेम पर अच्छे से पका लेना है। और यहाँ पर मैंने दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इसको बहुत अच्छे से पका लिया है। तो अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेना है। फ्लेम लो करने के बाद देखिए यहाँ पर मैंने ले लिया है तीन बड़े चम्मच Dahi, यानी कि आधा कप Dahi लिया है मैंने यहाँ पर, जिसको अच्छे से फेंट कर डालना है हमें। Dahi को अच्छे से फेंट लिया है मैंने। अब यहाँ पर सारा Dahi मैंने इसमें डाल लिया है और हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फ्लेम को लो करने के बाद Dahi डालना है, वरना Dahi फट जाएगा। Dahi डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पर देखिए अच्छे से इसको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको ढक्कन को ढक देंगे और इसका फ्लेम को हाई कर लेंगे। हाई फ्लेम पर हमने इसको पका लेना है तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए। जब तक कि दही का कच्चापन चला ना जाए तब तक है हमने इसको पका लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पका लिया है मैंने इसको पाँच से छः मिनट के लिए, दही का कच्चापन चला गया है और ये अच्छे से भुन गया है। तो देखिए एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से मिक्स करने के बाद फ्लेम को लो कर लेना है। लो फ्लेम पर अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, आ, तो देखिए फ्रेंड्स, उससे पहले यहाँ पर आप मसाला देख सकते हैं इसका। आपको अगर और थोड़ा सा मसाला चाहिए इसमें तो आप थोड़ा सा पानी डालकर अपने हिसाब से ग्रेवी रख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ये भुना हुआ गोश्त है तो बस मैं इतनी सी ही इसमें ग्रेवी रख रही हूँ, थोड़ा सा ही मसाला रख रही हूँ। तो फ्लेम को लो करने के बाद यहाँ पर मैंने डाल लिया है थोड़ी सी Kotmir डाल लिया है और चार साबित Hari mirch डाली है। अब इसको ढक्कन ढक देंगे हम, लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए दम होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट हो गए हैं, हमारा भुना हुआ गोश्त बनकर रेडी है। तो फ्लेम को बंद कर लेंगे और यहाँ पर मैं आपको करीब से दिखाऊंगी कि ये दिखने में जितना अच्छा लग रहा है ना फ्रेंड्स, खाने में तो बहुत ही ज़्यादा मज़े का, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। तो आप इसको रोटी के साथ, चावल के साथ भी खा सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है। तो चलिए फ्लेम को बंद कर लिया है मैंने, अब हम इसको सर्व कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं इसको सर्व कर रही हूँ। आप चाहे तो इसको जवारी की रोटी के साथ खाइए, फुल्के के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, चावल के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स और बहुत ही झटपट और आसान तरीके से बनकर रेडी हो जाती है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो जब भी आप इसको ट्राई करते हैं ना, मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर से बताइए। तो फ्रेंड्स, आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर बताइए। और फ्रेंड्स, इस रेसिपी को तो बनाना बनता है, आप ज़रूर से एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी सारी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कीजिए। तो इंशाल्लाह बहुत ही जल्दी इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार सी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी मैं। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।